नमस्कार मित्रो, इमेज सिक्षण ग्ण्यान मा आपनों स्वागच्छ मित्रो, ICM ना प्रिवियस लेक्चर मा आपने ट्रबल सुटिंग एटले सु अने ट्रबल सुटिंग माटेना स्टेप तथा ट्रबल सुटिंग माँ वासे यिंस्ट्रूमेंट वी से बने हाथा मित्रो, next question छे, ट्रबल सुटिंग माटे जोईता टूलस अने अनिना सामगरी समझाओ तो मित्रों ट्रबल सुटिंग माटे आ प्रमाणेना साधनों नी जरूर पड़े छे एलेके टूल्स एलेके साधनों नी जरूर पड़े छे आनी पेला जोया हादा एंस्ट्रूमेंट दा इंस्ट्रूमेंट अने टूल्स बन्ने माँ फर्क छे मित्रो एक वात नो ध्यानब जो पहलू चे वायर गेज, फिलर गेज, बेरिंग पुलर, अंडर कटिंग टूल, सोल्डरिंग आयन, सेंड पेपर, कोटन अने पीवी सीट टेप, वार्नीस, क्लीनिंग सॉल्वंट अने अन्य टूल्स, जेमके चप्पू, प्लायर, नूस प्लायर, स्क्रूड्राइवर, पाना वगेरे आमा थी केटलाक साधनोवी से तमने ख्याल आशे, तो अपड़े वन बैवन दरेक नू वर्किंग समझी पेलू छे वायर गेज, तो वायर गेज थी कोई पन वायर नो गेज मापवामा आवे छे मित्रो तमने प्रस्थन थाए, गेज इटले सू, नॉर्मली गेज ने डायामिटर कही सक्किये छे के वायर नी अंदर जे ताहर आपेलो छे, एनो डायामिटर केटलो छे, एनने गेज केवमा आवे छे एले अलग-अलग टाइप ना गेज होई छे, अलग-अलग वायर एनने जाडाई प्रमाणे एना गेज नक्की करवमा आवेला होई छे तो गेज एले नोर्मल इने डायामिटर के होँमा आवे छे, एले वायर गेज थी, कोई पन वायर नो गेज मापवा मा आवे छे बिजू छे फिलर गेज, तो फिलर गेज नो उप्योग नोर्मली एर गेप मापवा माटे थाई छे अवे वाद करी लेके एर गेप सेमा माप वाने वाई तो DC जनरेटर छे मोटर छे जह मा स्टेटर अने रोटर आउता होई अने बनने वच्चे नी एर गेप ए फिलर गेज नी मदद्थी मापी सकाई छे उपरांथ बेरिंग मां गसारो पन सोधी सकाई छे बेरिंग मां केटलो गसारो थाई छे तो बेरिंग मां गसारो ए एर गेप पर डिपेंड छे तो भीलर गेज नी मदद्थी एर गेप मापी सकाई छे उपरांथ बेरिंग नो गसारो पन सोधी सकाई छे त्यार बाद छे बेरिंग पुलर तो बेरिंग ने साप्ट पर थी अलग करवा माटे अत्वा तो साप्ट पर 62 माटे बेरिंग पुलर नो उप्योग करवा माँ आवे छे मित्रो तम्ये आ साधन नॉर्मल ये आपड़ा घरे जोयू हसे कोई ट्रेक्टर मां जहरे आपने बेरिंग बैसारता होई ये छे तो आ शाधन होई छे याने क्यों बेरिंग पूलर के होमा आवे छे ले कोईपन साप पर्थी बेरिंग ने 62 माटे अथवा तो बेरिंग ने साप थी अलग करवा माटे बेरिंग कुलर नो उप्योग थाई छे तरबाद मित्रो छे अंदर कटिंग टूल तो कम्यूटेटर बार नी वच्चे नू माई का कोई कारण सर भार उपसी आवे तो तेने काप पर माटे अंदर कटिंग टूल नो उप्योग थाई छे अपने बधाने क्या आज के डीसी मोटर ना डीसी जनरेटर माँ कॉम्यूटेटर आवे छे अने कॉम्यूटेटर ना सेग्मेन नी वच्चीक माई का होई छे तो कॉम्यूटेटर बार वच्ची नू माई का को कारण सर भार उपसी आवे तो तेने कापवामाटे अंडर कटिंग टूल नो उप्योग थाई छे आ खास प्रकार नो धारवाडू चप्पा जेऊच साधन होई छे त्यार बाद मित्रो छे सोल्डरिंग आयन जेने आपने सोल्डर कही है छे नौर्मल माँ आपने बद्धा ने ख्याल छे के सोल्डर नो उप्योग सू थाई तो ये सोल्डरिंग नी जरूर पड़े त्यां सोल्डरिंग आयन तमे वापरी सको छो लगे इलेक्ट्रोनिक मा कोई पन बे वस्तु ने के धातु ने जूडवानू काम सोल्डरिंग आयन द्वारा करोव आवाई चैन्सलिप रिंग ने वॉप्योगी चैन्स्य يع़क दोस्तोत वायर चेन्सेयर आप्र को पाक। कोटन ने PVC टेप नी जरूर छे अपर नॉर्मल मां इंसुलेशन टेप कही है छे जे ब्लेक, ग्रीन, रेड कलर मां आवे छे नॉर्मली घरना वायरिंग मां बड़े वापरता वही छे एनने इंसुलेशन टेप केवाई एननों क्या उप्योग थाए तो के वायर ना साधा पर इंसुलेशन मां आटे तेहनों उप्योग करों मां आवे छे त्यार बाद चे वार्नीस तो के वायंडिंग परनों इंसुलेशन नबडू पड़ेलू होई तो तेहने री वायंडिसिंग करों मां आवे छे अन्य आ माटे वार्नीस नी जरूर पड़े छे आंस्य आक नके एटलेक बारेऊ करे है छे के वाइन्डिंग नू привार्निसिंग कराओ जरूर पड़े खोई क्येम के वाइन्डिंग घ vengeा समे पचीन नभड़ू पड़े गी घ्य होई छे तो त्याना माटे वार्निस उप्योगी छे त्यार बाद छे क्लीनिंग सॉल्वंट क्लीनिंग सॉल्वंट एटले साब करवा माटेनू सद्धन छे लेके दूर, कच्रो, ओईल वगेरे मसीन ना भागो पर जामेला होई तो त्याने साब करवा माट टेक क्लीनिंग सॉल्वंट न उप्योग थाई छे नॉर्माली पेट्रोल, डीटर्जन, कैरोसीन, कार्बन, टेट्राक्रोलाइड वगेरे तेमा वपर आई छे त्यार बाद छेलो छे अन्या टूल्स, एमा चप्पू, प्लायर, नोस प्लायर, पाना, वगेरे, जन्रल कामगेरी माटे आप अपरायमा छे नौर्मली पक्कड जीवु साधन नूस प्लायर पने पक्कड जीवु साधन के वहाँ ने प्लायर पक्कड कही सकाई त्यार बाद मित्रों छे नेक्स्ट टोपिक छे के विवीद इलेट्रिकल एक्वीपमेंट मां थती सामान्य मुस्केलियों जो के आक विश्ण आपड़े अल्रेडी बनी गया के इलेट्रिकल साधन मां शती कया कारणों सर थेई सक्के तो नौर्मली यह बड़े बेभाग जोया के बाहिया कारणों औने आंत्रिक कारणों आंत्रिक कारणों मां जुई होतु त्रण भगता इलेट्रिकल, मिकेनिकल और मेगनेटिक तो एज पॉइंट नो उप्योग आपडे आमां करवानों छे परंतु स्पेसेबिक साधनों मां के DC मोटर मां कई के खामियो उद्भवे एमां यांत्रिक कई, इलेट्रिकल कई और मे अगनेटिक कई, त्यार बाद ट्रांस्फोर्मानी बाद करवानी छे तो मित्र आ टोपिक आपडेटिल मा नहीं जुई है, और तमने महीति आपी दोचू, सवती भगता चे DC मसीन, तो तमने जातेत वाजवानों छे कि आमां बद्धाज पॉइंट आगरना क्वेशन, जे इलेट्रिकल ख्षती ना कारणों छे, इलेट्रिकल फोल्ड थावाना कारणों यमां आपड़ेडी बद्धा कारणों बणी गया छे, आमां दरेक मसीन वाई स्पेसेपिक आपियू छे, तो पैलू छे DC मसीन, यमां मिकिनिकल फोल्ड काया छे, तो पैलू छे बेरिंग नो गसारो बेरिंग नो बॉल्ट टूटी जो लुब्रीकेशन पद्धती मा खामी अवाज आवे अथवा तो बेल्ड स्मूथ फरतो न थी बेरिंग नो उसना तापान वदवा थी लुब्रीकेशन थापमान वदे छे ए मिकेनिकल टेस्ट मा आवे बीजू छे ब्रस ओल्डर खर वाइब्रेशन वदे त्यार बाद फाउन्डेशन बोल्ट डीला थवा ती वाइब्रेशन वदे छे इलेट्रिकल खामी मा जुई है डीसी मसीन मा तो के वाइन्डीन नो इंसुलेशन खराब थाई जवू परेणा में अमुक टन सोट थाई चे अत्वा फेस टू अर्थ फ फोल्ड थाई चे डीला जोडान वाथी स्पार्किंग थाई कॉम्मिडेटर नी खराबीने काराने ब्रस नू अयोग्य सेटिंग होई तो ब्रस ओल्डर नी खामी वगेर रही जाई छे त्यार बाद खोटा जोडान थी इमोटन उधी दिशामा फरे छे तो आब दा इलेट माँ स्वाट साकेट थावाद एडिकरन वध्वाने दे कोर्नों हीटिंग वधे छे तो ये बद्धा डीसी मसीन माँ उध्वूता फोल्ड छे त्यार बाद अपड़े एसी मसीन नी बात करिये तो एसी मसीन माँ लेसी मसीन काया कया तो के ओल्टरनेटर इंडक्शन मोटर स प्रकारना मसीन चे तो मित्रों ते पने क्वेशन पूछी सके चे के इंडक्शन मोटर मां थता फोल्ड विसे महीत्य आपो कया कै ये ते फोल्ड थाई सके चे तो के मूटा भागना मिकेनिकल फोल्ड एडिसी मसीन मां जूया एज प्रमने ना आवे इलेट्रिकल मां पण एज प्रमने ना उसे अने चुम्बक मां पण ए प्रमने ना आवे खाली एक एड थाई चे चुम्बक मां कि स्टेटर है रोटर एक सिधी लीटी मां न होने कारण है बेरिंग मां खामी उत्पन थाई सके चे तो मित्रों आपड़े AC मसीन, DC मसीन अने त्रीजू छे ट्रां को ट्रांस्फोर मां कहा कहया कहा फोल्ड उत्पव इच्छे तो के ट्रांस्फोर मर इस सतीर साधन चे जैरे मौटर, DC मोटर होए, क्के masterC मसीन होए का तो DC मसीन होए ए रोटेडिंग मसीन छे बरोबर इले ये बन्ने मा फोल्ट थावण मा गणो डिफरंट छे तो ट्रास्पोमर ए स्थीर साधन छे तेथी तेमा mechanical फोल्ट थावणी सक्केताओ उची छे छता बन केटले खामियो mechanical साइड उद्धवी सक्के छे सबुती प्यली छे mechanical खामियो मा और सम्तोलन फाउंडेशन के फाउंडेशन नों सम्तोलन बराबर न होई ए एक mechanical फोल्ट छे त्यार बाद कोर बोल्ट धिला होँ थी वाइब्रेशन ने अवाज आवो कोर ने ट्रांसफोर में जारे फीट करोवाँ थी बोल जो धिला होई तो एमा तम्हें वाइब्रेशन आवेचे वाइब्रेशन थावा थी एमा अवाज उत्पन थाई छे त्यार बाद छे electrical folds तो पहलो electrical folds छे फीजना अमुक टन स्वाट थावा थी current वदे छे औने वधारे उसमा प्यादा थाई छे ट्रांस्वाट थावा थी स्वभाईक वस्तू छे गे करे ओर करन थाई औने उसमा ओर करन थावा ने लिदे उसमा प्यादा थाशे त्यार बाद छे बुसींग खराब थाई तेना पर तीरार पड़े आथी ओईल नू लिकेज थाई त्रीजू छे जुडानों डिलाब थावा थी स्पार्किंग उत्पन थाशे नेक्स्ट छे त्राण फीजना कनेक्शन उलट-उलट थावासी फी सिक्वंस बढ़लाई जैसे ह्ट अने ल्ट वैंडिंग वच्चे स्वाट सर्किट थावी अने त्राण फीजना वल्टेज और समान होई तो बद्द्धाज फोल्ट ए इलेट्रिकल प्रकारना फोल्ट छे त्यार बात थे चुम्बक कीया खाम्यों कि चुम्बक कीया फोल्ट कैया कैया तो क्ये ओवर्फ्लक्सिंग थवाना काराणे कोर बोल्ट नू अवहक पड खराद थवाथी कोर ना लेमिनेशन स्वाट थाई छे अन्ती थी एडिक करंट लोस वधवा थी कोर वधारे गरम थाई छे तो आ मेगनेटिक फोल्ट छे ट्रांसफोमर नी अंदर त्यार बाद छे सरकीट ब्रेकर के सरकीट ब्रेकर मा उत्पन थता फोल्ट विशे समझाओ तो सरकीट ब्रेकर पन EC मसीन और DC मसीन तथा ट्रांसफोमर भगारता थोड़ू अलग छे तो सोथी पहला छे मिकेनिकल फोल्ट तो आपने बधाने ख्याल छे के सरकीट ब्रेकर मा मिकेनिकल पार्ट काई सकाई तो के जे ट्रिपिम मिकेनिजम छे जे सरकीट ब्रेकर ट्रिप थाई छे तो कनेक्शन डिसकनेक्ट थाई छे एनने आपने मिकेनिकल मा गणी सक्ये छे तो सरकीट ब्रेकर ना ट्रिपिम मिकेनिजम ना कोई पन भाग गसाई जवा अथवा तो तूटी जाए तो सरकीट ब्रेकर ओपरेट थाई सकतू न थी परेणा में तेना क्वांटेक बढ़ी जाए छे अने तेना द्वारा रक्सित इलेट्रिकल साहधन बढ़ी जाए छे आपने एक बधाने ख्याल छे कि सर्कीट ब्रेकर नो उप्योग आपने कौईपान इलेटरिकल मसीन ने अथो आतो इलेटरिकल साधन ने ओवर करंट ओवर वल्टेज अथो आतो अंडर वल्टेज प्रकानना फोल थी बचावमां आटे आपने सर्कित ब्रेक्रन उप्योग करिये छै हवे सर्कित ब्रेकर में ट्रिपिंग मे के निज़ी हुए छे दाणे ये ट्रिपिंग मे के निजरी गशाए जाए तो उसकती नosh अने इलेट्रिकल साधन ने प्रोटेक्शन मड़तू न होवा थी ते बड़ी जवानी संभाव ना छे तो एक मीकेनिकल फोल्ट छे सर्कृट ब्रिकन यंदर त्यार बाद छे इलेट्रिकल फोल्ट पहलू छे इन्सुलेटिंग ओईल खराब थाई छे क्वान्टेक्ट पर खाडा पड़े छे क्वान्टेक्ट बड़ी जाई छे जुडान दिला थवाती स्पार्किंग थाई छे इन्सुलेटिंग पोस्ट टुटी जाई छे अने ओप्रेटिंग कोईल बड़ी जाई छे अजवातो ओप पन्थी जाई छे आ छोव प्रकार ए इलेट्रिकल प्रकारना फोल्ड छे त्यार बाद छे मेगनेटिक फोल्ड तो मेगनेटिक फोल्ड माँ पहलो छे ओप्रेटिंग कोईल रिले अने इंटर लोकिंग कॉंटेक्टर नी कोर माँ पर्मेनन्ट मेगनेटिजम थाई छे बिजे plung जरुर मुजबो ओपरेट न थवाती सरकीट ब्रेकर ओपरेट न थाए तो आब बन्ने प्रकार ना फोल्ड जे त्यार बात छे सरकीट ब्रेकर पची चे अंडर ग्राउंड केबल के अंडर ग्राउंड केबल मा उदभौती खाम यो वणो तो अंडर्गराउण मा निचे प्रकान नी पांच रिते खामी उद्भवी सके छे सौथी पहलू छे केबल जमीन मा नाख्या पची खोदकाम कर्थी वगते केबल ना सीथ ने नुकसान थवा थी इंसुलेशन प्रतीरोद गटवाना कारने स्वाट सरकीट थाई छे केबलनों सीथेलेनु उपरनों पड याने उपरनों कवर याने स्वाट सरकीट थावानों बही रहे छे त्यार बात बीजू छे जोडान डिला पडवा थी स्पार्किंग थाई छे अंडर ग्राउंड केबल मा जो क्यांक जोइंट करेला होई आने त्यां जोडान डिला होई तो स्पार्क थावानों बही रहे छे त्यार बात छे इंसुलेशन वीक पडवा थी इंटर फेज फोल्ट थाई छे इतले के इंसुलेशन रजिस्टन्स घटवाना कारान इंसुलेशन वीक पड़े तो बे वायर वच्चे फेज टू फेज इले के इंटर फेज फोल्ट थावानी सम्भावना छे त्यार बात छे वाहक माथी वधारे करण पसार थावा थी अतीसाई गर्मी उत्पन थाई जहना लिदे इंसुलेशन नुखसान थाई छे अंडर गराउन केबल मा आ मेजर प्रोबलम छे के जहरे वाहक माथी पसार था यले केबल माथी पसार था करण नी वेल्यू बदी जाए तो अतीसाई टेंपरेचर ले गर्मी उत्पन थाई छे जहना लिदे इंसुलेशन बड़ी जाई छे अंडर गराउन फिटिंग मा मेजर प्रोबलम थतो वाई छे अबड़ा गरो मा त्यार बाद छे केबल ना कंड़क्टर औने इंसुलेशन पर राहसानिक असर ना कारण नुकसान थाई छे गणिवार तमें जोता हो चो के केबल नी अंदर राहसानिक प्रक्रियाथ वादी प्रवाई प्रवाई जेवू जाम थाई जाई छे केबल ना कंड़क्टर औने इंसुलेशन पर राहसानिक असर न ली धे पन नुकसान थाई च्यार बाद छे electrical installation electrical installation मा कई-कई खामियों दर्शावी सकए कई- POLT थाई सके छे तो कि": electrical सादरोνने supply आपमा माथे wiring installation कर वहमा AWS अन्ने त्यामा आ प्रहामाने खामी सरजाई सके छे पहलू छे supply voltage rated किम्मत करता ओछो थाओ यके rated किम्मत करता सप्लाइ वल्ड एज ओछो मड़े तोपन खामी दर्साही सके वायर ना इंचुलेशन ने नुक्सान थाउ फेज टू अर्थ फोल थाउ फेज टू फेज फोल थाउ जोडान डिला थावा थी स्पार्किंग थाउ एक फेज बन थावा थी सिंगल फेजिंग थाउ नुट्रल अने अर्थ वच्चे नो पोटेंशन डिफरंस वधी जव मित्रो आमा बहु समझवन न थी आपने बदाने नॉर्मल फोल छेआ बदा जेती बदाने माहिती समझी सका से क्या कि विदे फोल थाई सके छे त्यार बाद छे स्विच ना कॉन्टेक बड़ी जवा स्विच ना त्रण कॉन्टेक बराबर ऑपरेट न थाई तो पन इलेट्रिकल इंस्टूलेशन बराबर काम नहीं करे त्यार बाद रेग्गिलेटर स्टारर वगेरे माaning खामी आचवा त्यार बाद साधन वदारे करंड ले तो इंसुलेशने नुकसान थाए ए पण इलेट्रिकन इस्टुलेशन मा फोल्ड थाई सके छे तो मित्रो आहती के दरेक प्रकारना अलग अलग प्रकारना इलेट्रिकल साधनों मा उत्पन थती खामी ओले उत्पन थता फोल्ड मित्रो आ क्वेशन मा ध्यांसू राखवा जिवुँछे प्रिव्यस लेक्चर मा आपने क्वेशन जोयो होतो कि इलेट्रिकल साधनों मा उत्पन थती खामियो समझाओ तो यहां चाट द्वारा आपड़े समझाओ ता कि पहला एक बाहिया कारण छे नने एक आंथ्रिक कारण आंथिक करण मा व्जात्रों भाग पाड़े यहा ता जेमा एक हतो इलेट्रिकल, मेकेनिकल अने मेगनेटिक अने डरेक कापड़े समझाओ ता आ क्वेशन जेवो बिजो क्वेशन छे अत्यारवडे बढ़े हाए के अलग-अलग इलेटर साथ मैं इतले के DC मसीन मा उत्पन्थता फोल्ट समझाओ अथवा थो AC मसीन मा उत्पन्थता फोल्ट समझाओ लेखामियों समझाओ त्यार बाद ट्रांस्फोमर मा उत्पन्थता फोल्ट समझाओ त्यार बाद सर्किट ब्रेकर मां सर्जाता फोल्ट एले खामियों विसे महीती आपो अथवा तो underground cable मां उत्पन्धता फोल्ट विसे समझाओ अथवा तो छिल्लू छे electrical installation मां उत्पन्धता फोल्ट विसे नी महीती आपो तो आग वेशन ने अलग-अलग छोर इते पूछी सके छे मसीन, induction motor होई, synchronous motor होई, कोई पन रोटेटिंग मसीन होई, ए सर्किट ब्रेकर होई, ए बजा मां mechanical फोल्ट वजारे थाई छे तो मित्रो ए बातनों ध्यानाब जो, next lecture मां आवे ट्रबल सुटिंग चार्ट विसे बनी सूँ, आपार